सो गाइस, आज की जो कलर की क्लास होने वाली है वो होने वाली है हेयर कलर चेंज क्लास। तो गाइस, हेयर कलर को हम किस तरीके से चेंज कर सकते हैं मैं आपको पहले बता देता हूँ। आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कि अगर आपने कोई जो कलर किया है वो वाला कलर क्लाइंट को पसंद नहीं आ पाता। किस हर किसी के साथ होता है, मेरे साथ भी हुआ हुआ है, आपके साथ भी हुआ होगा। बात हम इसकी करते हैं कि जब हम कलर कर देते हैं तो क्लाइंट को वो चेंज चाहिए होता है, तो उसको हम किस तरीके से चेंज कर सकते हैं। मेरा मतलब ये है कि अगर क्लाइंट ने आपसे कोई ब्लॉन्ड की सीरीज़ मांगी है, ठीक है, तो वो फिर कहती कि नहीं मुझे पसंद नहीं आया, मुझे चॉकलेट की सीरीज़ में आप ले जाओ या फिर ब्राउन की सीरीज़ में ले जाओ या फिर आप कोई मोगनी में ले जाओ, तो वहाँ हमें ना बहुत ज़्यादा इजी रहता है, क्योंकि ब्लॉन्ड पे आप सभी को पता है सारे कलर जो है अच्छे से डिपॉजिट हो जाते हैं और ब्लॉन्ड दिखना बंद भी हो जाता है, उसको अच्छे से हम न्यूट्रलाइज कर देते हैं। कुछ शेड होती है, अब हम मान लीजिए seven point five, five point six, seven point six, seven point four, reddish, copper, mahogany, इस तरीके की आपने हेयर पे रिफ्लेक्ट दे दी है, ठीक है। यहाँ तक कि आप समझो कि आपने ब्लॉन्ड की, ओ सॉरी ब्राउन की सीरीज तक दे रखी है क्लाइंट को, अब उन्हें चेंज करना है कलर कि आपने जैसे अभी किया, अभी आपकी सर्विस ख़त्म होगी, क्लाइंट को कलर पसंद नहीं आया, आप करें तो करें क्या। अब आप सोचोगे, देखो मान लीजिए मैं आप एक एक केस बताता हूँ। 5.6 कलर किया है, क्लाइंट ने बोला मुझे ना थोड़ा रेडिश, थोड़ा मेहंदी टाइप का लग रहा है, मुझे ये कलर नहीं चाहिए। तो आप वहाँ कंफ्यूज हो जाते हो कि कैसे करें। कुछ लोग तो गलती ये भी करते हैं, उसके ऊपर कोई अदर कलर ट्यूब डिपॉजिट कर देते हैं ट्वेंटी थर्टी है, जैसे भी सिचुएशन के हिसाब से वॉल्यूम डेवलपर देखकर, वहाँ कहीं ना कहीं आपको रेडिश की रिफ्लेक्ट दिखती ही दिखती है, ठीक है। अब मान लीजिए क्लाइंट ने बोला 5.6 कलर है, अब मुझे क्या है इधर थोड़ा सा मेरे को ना रेडिश नहीं चाहिए, मेरे को ना गोल्डन टाइप में ले जाना है, जैसे कि 7.3 की साइड उनको ले जाना है। तो आप डायरेक्ट 7.3 करोगे तो गाइस वहाँ कहीं ना कहीं रेडिश की टोन दिखेगी ही दिखेगी, क्योंकि आपने इसके ऊपर लगा दिया है, डिपॉजिट कर दिया है। और डायरेक्ट करने पे ये भी रहेगा कि वो क्लाइंट जब वॉश करेगी कहीं ना कहीं वो ये कलर फेड होगा, क्योंकि ये तो लाइट शेड है, 5.6 से ज़्यादा तो लाइट है और डार्क ही है। ये लाइटर शेड जैसे थोड़ा बहुत फेड होगा, रेड इसकी रिफ्लेक्ट दिखेगी दिखेगी। अब काफ़ी लोग सोचेंगे कि 7.3 में हम रेड का अपोजिट जो होता है ग्रीन कटर डालकर कलर कर दे, तो कहीं ना कहीं वो ग्रीन और सॉरी रेडिश वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाएगा।
तो गाइस ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि आप ग्रीन कटर डाल के कलर कर सकते हो, लेकिन कहीं ना कहीं क्या होता है कि जब आप 7.3 में कटर डालोगे, ठीक है गाइस, आप 7.3 में कटर डालोगे तो वही 7.3 एक एग्जैक्ट शेड आपकी नहीं आएगी, इस कलर को भी थोड़ा कस्टमाइज करेगा। तो गोल्डन की रिफ्लेक्ट आपको इतनी नहीं आएगी क्योंकि ये वार्म है और ये कूल है। तो ये जो कटर्स होते हैं ना गाइस, ये कटर हमारे तब काम आते हैं जब आपने हेयर को प्री लाइट किया हुआ है, आपने हेयर को प्री लाइट किया हुआ है। ये कटर जो होते हैं, ये टोनर जो होते हैं, ये उसी जगह काम आते हैं, क्योंकि अगर आपको कोई पेस्टल कलर करना है या कोई रिफ्लेक्शन कट करनी है, आपने प्री लाइट करी है, उस पर येलो आ रहा है, ऑरेंज आ रहा है, कटर वहाँ आपको यूज़ ज़्यादा कर सकते हैं। डायरेक्ट में आप कटर यूज़ कर सकते हो, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये कहीं ना कहीं आपके कलर ट्यूब को एग्जैक्ट शेड देने से रोकेंगे, मतलब कम रिफ्लेक्शन पॉइंट थ्री की दिखेगी। अगर ये किसी के साथ हुआ होगा उनको भी पता होगा कि ऐसा ही होता है। तो गाइस अब करे तो करे क्या, ठीक है। अब नॉर्मली आपने ब्लॉन्ड पे गए तो चॉकलेट ला सकते हो, अब बोलोगे ब्लॉन्ड नहीं दिखेगा क्या? ब्लॉन्ड गाइस वो नहीं दिखेगा, क्योंकि गाइस क्या अब वो वॉश करेंगे तब भी ब्लॉन्ड नहीं दिखेगा, क्योंकि गाइस देखो अब वो ब्लॉन्ड पे आपने कर दिया, चॉकलेट में जा रहे हो, तो आप मुश्किल से सेवन एम कर दो, यानी कि मोका, मोका में रेड ब्लू येलो ये तीनों पिगमेंट पाए जाते हैं, और ये ब्राउन कलर को ईजिली न्यूट्रलाइज करता है। एकदम से ना हाईलाइट पे डाल दोगे ना उसको भी खा जाता है वो जल्दी। चॉकलेट कलर आप कर सकते हो, ठीक है। कहीं ना कहीं आपके पास ऑप्शन खुल जाता है, अगर क्लाइंट 5.6 जा रही है तो 7.5 मांग रही है तो आप डायरेक्ट कर सकते हो, क्योंकि सेम फैमिली है, ये मेल्ट आपस में हो जाएगी। लेकिन जो रेड की फैमिली है वो गोल्ड में मेल्ट नहीं हो पाएगी। तो हमें यहाँ पे क्या करना है वो आज इस वीडियो में हम क्लियर करने वाले हैं। तो गाइस हमने क्या करना है, कलर रिमूव। तो कलर रिमूव की टेक्निक क्या है, आपको लेना है 30 ग्राम ब्लोंडर। गाइस ब्लोंडर से ही हम कलर को रिमूव कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो है वो आपका डेवलपर है वो बिल्कुल भी नहीं डलेगा। इसमें जो डलेगा, इसमें गाइस डलेगा वाटर। ये एक ब्लीच वॉश की तरह टेक्निक है, लेकिन ब्लीच वॉश में कंडीशनर, मास्क, शैम्पू वगैरह यूज़ होता है, इसमें कुछ भी यूज़ नहीं होने वाला है। इसमें ना तो डेवलपर यूज़ होगा, ना कोई ब्लीच वॉश की तरह कोई अलग मास्क, शैम्पू वगैरह डलेगा। इसमें सिर्फ वाटर डलेगा। वाटर का जो रेशियो रहेगा वो इसका डबल रहेगा, 60 ग्राम, यानी कि गाइस वाटर है तो हम एम एल में देखेंगे, सिक्सटी एम एल इसमें वाटर आपको मिक्स करना है। और मिक्स करके जो इसकी टाइमिंग गाइस रहेगी, टाइमिंग रहेगी फाइव से टेन मिनट। तो आपके लिए मैं आप बेनिफिट बता दूं, आप ये टेक्निक जो है आप पूरे बालों पे लगाओगे और इस टेक्निक को आप शैम्पू सेक्शन पे क्लाइंट को लिटा के वेट हेयर पे करना है तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वेट हेयर पे आपको अच्छे से करना है। और आपने मान लीजिए फाइव पॉइंट सिक्स कलर किया है ना, ठीक है, और क्लाइंट को सेवन पॉइंट थ्री पे जाना है, तो ये क्या करेगा, रेड इसकी रिफ्लेक्ट को ब्लॉन्ड को एकदम न्यूट्रलाइज कर देगा। वो जैसे ही उसमें ना एक गोल्ड की रिफ्लेक्ट पैदा हो जाएगी, ठीक है, और इसकी पाँच से थोड़ा सा छः की तरफ डेप्थ को भी बढ़ा देगा। तो वहीं आप उसको स्टॉप करके शैम्पू कर देना है। फिर आपको सेवन पॉइंट थ्री जो है आपका वो ट्वेंटी वॉल्यूम में ही और वेट हेयर पे ही एप्लीकेशन कर देनी है, ठीक है गाइस। आई होप गाइस आपको इससे समझ आ गया होगा कि अगर आप कलर क्लाइंट के करते हैं, क्लाइंट को पसंद नहीं आता है, तो आप उस कलर को इसी टाइम सेम टाइम कैसे चेंज करके दूसरा कलर कर सकते हैं। तो आज आपने इस वीडियो में सीख लिया होगा गाइस। हल्की सी भी या थोड़ी सी भी अगर आपको ये वीडियो नॉलेजेबल लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। तो गाइस मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye. इसी तरीके की टॉपिक पे और वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करके ज़रूर बताना, और वीडियो कैसी लगी तो उसके लिए भी कमेंट करना ना भूलें।